Pav bhaji नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है, तो फिर क्यों ना घर पे ही बनाया जाए बाजार जैसा पाव भाजी। पर हाँ, इसमें हम जो बाज़ार में डाला जाता है फूड कलर वो नहीं इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा हम एक हेल्दी ऑप्शन लेंगे। तो देखिए पूरी recipe. Hello gorgeous people, welcome to my channel, I am Payal Rathwa. और लाइक तो कर ही दीजिएगा क्योंकि ये वाली रेसिपी आपको अच्छी लगेगी। तो चलिए झटपट से पाव भाजी बनाना शुरू करते हैं। सब्जियों में मैंने यहाँ पर लिया है 250 ग्राम फूल गोभी, इसे मैंने बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। उसके साथ लिया है एक बीट रूट, इसे मैंने बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है जिससे पाव भाजी में कलर का काम करेगा ये। एक गाजर है, तो हाफ कप जितने मटर और दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं मैंने। सभी के मैंने बड़े टुकड़े किए हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर बॉईल कर लेंगे। सब्जी को बॉईल करने में मैंने यहाँ पर सारा वेजिटेबल्स डाल दिया है कुकर में। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो हमें पानी यहाँ पर ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना है, आधा सब्जी डूब जाए उतना हम पानी इसमें डालेंगे। तो इसे बॉईल करने के लिए हमें मीडियम फ्लेम पर सात से आठ सीटी लगा देनी है। तो यहाँ पर आठ सीटी के बाद मैंने यहाँ पर टेम्परेचर पे आ गया था कुकर, तब मैंने खोला था। तो ये देखिए हम चेक कर लेते हैं। तो बीट रूट ही सबसे थोड़ा हार्ड रहता है, तो हम वो चेक कर लेते हैं। तो ये सब यहाँ पर ही वो अच्छे से पक चुका है। यहाँ पे सारी सब्जी मैं देख रही थी तो सब सब कुछ अच्छे से पक चुकी है। अब हम पाव भाजी जो मैशर आता है, वेजिटेबल मैशर, इससे हम मैश कर लेंगे। आप यहाँ पर ब्लेंडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको एकदम फाइन वाली वेजिटेबल्स चाहिए तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हो, पर इससे आप थोड़ा टाइम करोगे तो वैसा टेक्सचर तो आ ही जाएगा। अगर आपको जल्दी हो तो आप ब्लेंडर का इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर ऐसे करके मैंने यहाँ पर ये वेजिटेबल्स अच्छे से मैश कर लिया है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं सब्जी का कलर जो बॉईल की है उसका कितना रेड कलर है, रिच कलर एकदम दिख रहा है। तो ये देखिए ये ये हो रहा है बीट रूट की वजह से, और इसीलिए हमें बाज़ार की तरफ एक्स्ट्रा फूड कलर यहाँ पर डालना नहीं पड़ता है, इससे एकदम अच्छा सा कलर आ जाता है। तो हम यहाँ पर पाव भाजी बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक पैन रखा है। पैन के गर्म होते ही यहाँ पर हम डाल देंगे पचास ग्राम जितना Butter. Butter आप Butter आपको इसमें ज़्यादा इस्तेमाल करना है तो ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और हाँ, आप पाव भाजी तवे पर भी बना सकते हो अगर आपके पास बड़ा तवा अवेलेबल हो तो। मेरे पास नहीं है तो मैंने यहाँ पर पैन में ही इसे बना दिया है। और यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा तेल, क्योंकि Butter जले नहीं इसलिए। तो यहाँ पर ये दोनों को थोड़ा सा हम गर्म कर लेंगे। तो यहाँ पर जैसे ही गर्म हो जाएगा यहाँ पर हम डाल देंगे वन बाय फोर चम्मच जितना जीरा।
जीरे के बाद हम यहाँ पर डाल देंगे एक बड़ा कटा हुआ प्याज। आप यहाँ पर फाइन चॉप भी प्याज कर सकते हो जिससे वो जल्दी गल जाए। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ी साइज़ का प्याज कट करके इसमें डाल दिया है। अब इसे हम थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे, जब तक ये सॉफ्ट होगा फिर बाद में हम दूसरा इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो इसे हमें दो मिनट के लिए, दो मिनट जितना टाइम लगेगा, दो मिनट में ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर प्याज सॉफ्ट हो चुका है। अब हम डाल देंगे हाफ शिमला मिर्च बारीक काट कर। तो आपको, आपने जितना प्याज लिया है उससे आधा पोर्शन आपको शिमला मिर्च लेना है। अब इसे हम अच्छे से भून लेंगे जिससे शिमला मिर्च भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर चार मिनट जितना टाइम लगेगा इसे अच्छे से भूनने में। तो यहाँ पर देख सकते हो अच्छे से भून चुका है। अब इसी टाइम पर हम यहाँ पर डाल देंगे एक चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट। तो मैंने इसे पेस्ट करके डाला है, मतलब कि इसे दस्ते में कूट कर डाला है। आप कोई भी रेडीमेड पेस्ट भी ले सकते हो। तो यहाँ पर इसे हम डाल देंगे और इसे एक मिनट के लिए पका लेंगे, जब तक कच्चे लहसुन की कच्ची फ्लेवर चली ना जाए तब तक। तो बस अब इसी टाइम पर हम यहाँ पर डाल देंगे लाल लाल टमाटर। तो मैंने यहाँ पर बड़ी साइज़ के दो टमाटर लिए हैं। Pavbhaji में टमाटर ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, मतलब जितना प्याज ले रहे हो आपको इतना उनसे दुगना टमाटर लेना है और उससे हाफ Capsicum लेना है। ये रेशियो याद रखेंगे तो आपकी Pavbhaji बहुत ही अच्छी बनकर रेडी होगी। और टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है। अब इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और एक इसे मिक्स कर लेने के बाद इसे ढक्कन से कवर कर देंगे और दो मिनट में हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट होकर रेडी हो जाएंगे। तो यहाँ पर हम दो मिनट के बाद ढक्कन हटाकर चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर हम तो जो Pavbhaji अब मैशर हमने यूज़ किया था वही मैशर से हम इसे थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे, इसे मैश कर लें। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ये पेस्ट जैसा बन चुका है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे मसाला। तो मैंने यहाँ पर लिया है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो मैंने यहाँ पर आधी चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है। इसके साथ ही वन बाई फोर चम्मच जितना हल्दी पाउडर और यहाँ पर हम डालेंगे Pavbhaji Masala. तो मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच जितना Pavbhaji Masala लिया है। तो अब हमें मसाले को जलाए बिना अच्छे से पका लेना है, जब तक इसमें से तेल अलग ना हो जाए तब तक। तो यहाँ पर हमारा मसाला अच्छे से भून कर रेडी है। यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल दीजिए जिससे मसाला जले नहीं। इसे एक बार मिक्स करके ढक्कन से इसे सिर्फ और सिर्फ एक मिनट के लिए छोड़ दें।
तो हम यहाँ पर ढक्कन हटाकर चेक कर लेते हैं। तो ये मसाला अच्छे से पक चुका है। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए सब कुछ एकदम अच्छे से हो चुका है, ना ही टमाटर दिख रहे हैं, थोड़े थोड़े से Capsicum दिख रहे हैं, पर बहुत छोटे से दिख रहे हैं। तो अब इसी टाइम पर हम यहाँ पर डाल देंगे जो हमने वेजिटेबल्स की पेस्ट बनाकर रखी थी वो वाली। तो इसे मिक्स कर दें, इसे एक बार अच्छे से मिला दें। मिलाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा अच्छे से, मतलब एक मिनट तो लग ही जाएगा। तो यहाँ पर ये अच्छे से मैश हो चुकी है, अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे हम एक मिनट के लिए ढक्कन हट लगाकर छोड़ देंगे। तो यहाँ पर ढक्कन हटाकर हम देख लेंगे कि एकदम अच्छे से मैश हो चुकी है। अब अगर आपको ये पतली लग रही हो तो आप यहाँ पर गर्म पानी डालें। आपको यहाँ पर ध्यान ध्यान रखना है ठंडा पानी ना यूज़ करें। ठंडा पानी यूज़ करेंगे तो जो इसका कलर है रेड कलर का वो नहीं, वो चला जाएगा। अगर आप गुनगुना पानी, गरम गरम पानी डालेंगे इसमें तो बहुत ही जो जितना कलर है वो ऐसा कि ऐसा ही रहेगा। तो आप यहाँ पर एक ये टिप ध्यान रखें। तो आपकी यहाँ पर जित जो, जो कंसिस्टेंसी में आप Pavbhaji खा रहे हो उतना आप पानी यहाँ पर डाल दें। तो यहाँ पर हम नमक एडजस्ट कर लेंगे। नमक डालकर इसे एक बार मिक्स कर दें और इसे ढक्कन से कवर कर दें। एक मिनट के बाद हम ढक्कन हटाकर चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि Pavbhaji कितनी अच्छी दिख रही है और मेरी तरफ से ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अगर आपको ज़्यादा पतली चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी उबला हुआ डालकर यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर ऊपर से डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डाल दिया है। आप यहाँ पर Butter भी डाल सकते हो ऊपर से। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं एकदम बाहर जो मिलती है बाज़ार में वैसे ही Pavbhaji दिख रही है। ये देखिए एकदम उसी की तरह की कंसिस्टेंसी है। तो यहाँ पर पाव को सेकने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन गरम करने के लिए रखा है। उसमें हम डाल देंगे Butter. Butter जैसे ही थोड़ा सा मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा उसके ऊपर हम डाल देंगे बहुत सारा धनिया पत्ता। अब इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे, थोड़ा सा मिक्स हो जाएगा। फिर यहाँ पर हम रख देंगे पाव, बीच में से काट कर इसे रख दे पाव को। इस पाव को हम दोनों तरफ से Butter वाला कर देंगे, ऐसे पलट कर ऐसे रख दें। और यहाँ पर आप दूसरा क्या कर सकते हैं, देखिए थोड़ा सा और Butter डाल दें। उसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़ा सा Pav bhaji Masala, अच्छे से मिला लें और फिर इसे Butter वाला कर दें। ये देखिए ये थोड़ा सा स्पाइसी हो जाएगा। तो ये हमारा बढ़िया सा पाव रेडी हो चुका है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, Pavbhaji हमारी कितनी अच्छी दिख रही है। उसका टेक्सचर देखिए, बहुत ही मस्त लग रही है, एकदम देखते ही मुंह में आप पा-, पानी आ जाने वाली है। ऊपर से हम डाल देंगे Butter. ये लो जी, हमारी Pavbhaji एकदम बाजार जैसी बनकर रेडी हो चुकी है। अब इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। अगर रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लें। पास में रहे बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you for watching.